हेलो फ्रेंड्स दिस विजय राजपुस्प और विलकम टू लर्नराइज वाई वी रपी ध्यान दिजेगा जो प्रिपोजिशन होता है वो अमारे जीवन का काफी इंपोर्टेंट पार्ट्स होते हैं और यह जो होता है यह कंसेप्ट पर आधारित होता है अगर आपको कंसे पार्ट करते हैं प्रिपोजिशन का आज नेक्स पार्ट इसके पहले भी वीडियो अप्लोड कर दीगे आप उसको देख लिए जाकर तो ऐसे बात करते हैं प्रिपोजिशन प्रिपोजिशन में अभी तक आपने देखा कि वर्ट इस प्रिपोजिशन उसके बाद आपने ज देखेंगे कि आखिर रियल में प्रिपोजिशन का परियोग कहां पर होता है ठीक है तो हम लोग यूज़ प्रिपोजिशन देखेंगे आज जेनरली प्रिपोजिशन का जो यूज़ होता है वह पांच प्रकार से किया जाता है और वह होता है अगर सबसे पहले आप बताते है location location का मतलब क्या स्थिती दूसरा हम लोग यूज करते हैं इसका direction के लिए दीशा को बताने के लिए दीशा आपको पता है east west north south नहीं उसके बाद हम लोग preparation का प्रयोग time को बताने के लिए भी करते हैं और उसके बाद वर्व जब आप वर्व को बताना हो तो इसके लिए भी हम इसका परयोग करते हैं आर पाच्मा और अंतिम इसका जो यूज होता है वह होता है special यानि अस्थान रिलेशन बताने के लिए करेक्ट है तो अस्थान से सम्बंधित अगर आपको हुआ रेलेशन बताना हो तो उसके लिए हम प्रीफॉरिशन का प्रयूग करेंगे तो आई आई हम लोग एक एकर करके देखते हैं क्या खिर dai रेक्षान में कॉन सा आयगा और टाइम के लिए कौन आएगा वर्व के लिए और स्पेसियल के लिए कॉन क्षिएंगे तो देखते हैं पहले इसको तो ध्यान दिजें लोकेशन से रिलेटेड जो फिरिफोरषण होते हैं उसमें आते हैं इनका प्रिएजाता है और का प्रिएजाता आट कप रिएजाता है तो यह Circaten आपको लोकेशन को बताता है लोकेशन का बताने के लिए दिशा को बताने के लिए हम लोग प्रयोग करते हैं इन का इन्टू का अन का उसके बाद अन्टू का प्रयोग करते हैं तू का प्रयोग करते हैं और टूआड्स का प्रयोग करते हैं टूआड्स का प्रयोग करते हैं टाइम को बताने के लिए जनरली हम लोग उसके बाद since, during, during का पर्योग करते हैं, उसके बाद आप from का भी पर्योग करते हैं, और from के साथ to का भी पर्योग किया जाता है, वर्व के रूप में आप जो यूज करते हैं, at का पर्योग, उसके बाद होता है आपका, with का पर्योग करते हैं, of का, और about का पर्योग करते हैं, space बताने के लिए, space यानि अस्थान को बताने के लिए, जो हम लोग यूज करते हैं, उसमें आता है आपका, around का पर्योग, उसके बाद along का प्रयोग करते हैं विदीन का प्रयोग करते हैं और उसके बाद against का प्रयोग भी किया जाता है अगेंस्ट, out of, across, through, above, उसके बाद under, beneath, beside, उसके बाद behind और इसमें बहुत सारे प्रयोग है, जैसे मैं यहाद लिख दरता हूँ, between का भी प्रयोग किया जाता है, space के लिए, उसके बाद among का प्रयोग, ओडवलेफ का प्रयोग, ahead of का प्रयोग, उसके बाद before का प्रयोग, उसके बाद आता है, in front of, उसके बाद near y, तो यह सारा जो प्रयोग होते हैं, आप यूज करते हैं, किस में प्रिपोजिशन का, इतने में, आपको location बताना हो, direction बताना हो, time बताना हो, verb के साथ, और special relation, special relation का मतलब होता है, आसान से संबंधित जो होते हैं, तो आई सबसे पहले इसका एक स्क्रीन सोट लीजे, उसके बाद हम बात करते हैं, तो ध्यान दिया जाए, सबसे पहले हम लोग जानते हैं, location, location जो है आपका location, अगर आपको location को बताना हो, तो location के लिए हम लोग परहें, तीन preparation नहीं, एक at का, एक on का और एक in का, location समझते हैं न, कोई भी, हम लोग का location है, मतलब हम लोग का area है, हम लोग का छेतर है, तो location जो होते हैं, उसको बताने के लिए हम ऐसे तीन preparation का परियोग करते हैं, नहीं, किस-किस का परियोग करते हैं, location के लिए on का, in का और at का परियोग करते हैं, तो आई इसके बारे में सबसे पहले जानते हैं, कि हम लोग कहां पे on का प्रयोग करेंगे कहां पे इनका और कहां पे add का तो ध्यान दिजेगा हम location में इन तीनों preparation का जो प्रयोग करते हैं सबसे पहले मैं आपको बता दूँ on का प्रयोग उन का प्रयोग जो आप करते हैं किसी surface पर कोई चीज contact में होता है माल जिया surface है इसके चीज कोई contact में तो इसक पर क्या करोगे ओन का प्रयोग करोगे जैसे आप लोग बोलते है on the table table के उपर उसके बाद बोलते हो on the floor floor का मतलब सता पर या आप बोलते है on the chair मतलब कुर्शी के उपर यही न तो जब कोई चीज किसी चीज के उपर से contact में हो तो उसके लिए किसका प्रयोग करते हो on का और वह कब बात करेंगे जब कोई surface के उपर हो नहीं सता के उपर हो दूसरा समझेगा अब सवाला आता है कि इन का प्रयोग हम कहां पर करें यह तो एट की बात ना आप आउन का बात किये इन का प्रयोग कहां किये तो कोई भी अगर in close surface हो in close का मतलब समझते है न in close का मतलब होता है बंद area नहीं जैसे यह आपका in close area बंद है आपका जैसे आपका यह है नदी नदी के बीच में देखे इतो in close है न बंद है न और इसम वाटर है तो कहता है कि जब किसी in close area किसी बंद एच्छे तरी के अंदर के अगर बात करेंगे तो उसके लिए हम किसका आप PASRIU करेंगे आप इन का प्रियोकरेंगे जैसे देखे बंदीजे कि कोई box है आपके पास तो अगर यह box है आपके पास है इस box के अंदर कोई चीज़ है तो अंदर के लिए किसका प्रियो करना है इनका हम बोले कि in a box मतलब किसी box में नहीं अगर बोले कि in a room मतलब किसी room में room मतलब क्या camera के अंदर अंदर की बात कर रहा है हम बोले in a country मतलब क्या किसी किसी देश में तो एक बात समझे जब भी आपका कोई आप धी अरो उसके अंदर की अगर बात किया जाए तो उसके लिए क्या करेंगे इन लाग से R पूरे बात करेंगे ना पूरा पूरे एरिया का अगर बात करेंगे तो वहां पर एट का प्रयोग करेंगे लेकिन इसे स्कूल के अंदर माले कि हम आफिस की बात कर रहे हैं हम बोले कि स्कूल के अंदर आफिस है तो वहां पर बोलना परेगा इन नहीं इन आफिस नहीं लेकि हम किसी के अंदर की बात करते हैं, हम बोले कीचेन उस बिल्दिंग के अंदर की बात कर रहे हैं, तो वहाँ पर क्या होगा, in का पर हुआ, simple सा, माल लिजे कि कोई मचली अगर वाटर के अंदर है, तो उसके लिए हम किसका पर हुआ करेंगे, in का, नहीं, आप कलास में तो in कला है, नहीं, तो कोई भी चीज के अगर अंदर हो घेरा हुआ हो, और उसके अंदर कहीं भी हो, निस्चित नहीं होता है, आप कहें, जैसे इस कलास है, तो इस कलास में आप कहीं भी रहे, आप हमेशा क्या कहलेंगे, in, अब बोलते हैं कि may I come in, come in, in माने आप परवेश करना भ लोग, तो in closed area होगा, तो इसके लिए हम किसका पर्यों करेंगे, in का पर्यों करेंगे, लेकिन अगर आपको point बताना हो, point का मतलब, जैसे मैंने कहा था कि यह school, school एक हमारा point है, office, office हमारा point है, railway station, railway station हमारा क्या, point है, चोराहा, चोराहा मेरा point है, नहीं है, तो बस से stop जो है आपका, बस से stop भी तक point है, तो जब आप point की बात करें, point का मतलब एक पूरे उस छेतर की बात कर रहे हैं, तो उसके लिए हमें किसका पर्यों करेंगे, at का पर्यों करेंगे, लेकिन अगर आप उस area के अंदर, अब आ हाँ पर देखेंगे, अब रेलवे इस्टेशन के अंदर अगर पर्वेस कर गया है, तो इन सॉप बोलना पड़ेगा, नहीं बोलना पड़ेगा, इससे है, उसका बारे में हम बताते हैं, टोटल, जैसे, अगर हम बोले, यहाँ पे, इस्कूल के लिए ता एट इस्कूल हो गया, नहीं, ऑफिस के लिए ता एट आफिस हो गया, रेलवे स्टेशन, तो एट रेल वे स्टेशन हो गया, फिक्स, हाँ तो इस्कूल के अंदर अगर दुकान तो अंदर तो इन हो जाएगा, बोलेंगे, देयर इज, एस आप, नहीं, कहां पे, तो स्कूल में नहीं, तो महां पर एक स्कूल आयते होगा लेकिन दुकान ही न हो जाएगा चलिए तो सबसे पहले आप इसका स्क्रीन सोट लेजिए तो फिर हम बात करते हैं आगे तो आई हम लोग आट और इन के बीच के एक अंतर को देखते हैं आट और इन ध्यान दीजे बच्चे लोग ध्यान दीजे बोड पर देखेगा आट का प्रयोग और इन का प्रयोग में अंतर क्या सिंपल आपने देखा कि एट जो होता है फिक्स की बात करता है एट जो होता है होल की बात करता है होल मतलब पूरा की बात करेगा in closed area की बात करेगा लेकिन पूरा और in जो होगा वह क्या करेगा किसी in closed area के अंदर की बात करेगा नहीं तो देखे दोनों में हम समझाते कैसे अगर कोई इस तरीके से बोलता है कि she is at library वह कहां पे है लाइब्रेरी में पुस्तकाले में है और कोई इसी को बोल देता है she is in the library तो गलत मत कर दिजेगा समझे रहे बात को क्यों कि काता है कि at का प्रयोग जो होता है वह जिस जगह पे आप गय हुए है उसके लिए आप at का प्रयोग करते है आप कहां गय है लाइब्रेरी तो जिस जगह पे आप गय हुए है वह आपके लिए क्या होता है at होता है नहीं लेकिन आप जिस बिल्डिंग के अंदर गय हुए है उसके लिए किसका प्रयोग होता है in का देखे आप बात कर रहे थे पुष्टकाले का simply तो हो गया at लेकिन आप बात कर रहे तो उस बिल्डिंग के अंदर की इन लाइब्रेरी के अंदर की बात कर रहे तो इन दोनों में गलत कोई नहीं है ठीक है अब एक और बात समझो अगर आप बोलते हैं कि एग अंडा जो है अगर बोलते हैं कि एक जो है इने होटल है अब देखिए तो होटल के अंदर है आप बोलते हैं कि मैं सेवेंथ फ्लोर पर हूँ कहां पर हूँ सातमा फ्लोर पुरा फ्लोर कीना बात कर रहा है तो उसमें क्या परियोक कर दिये overarching कर दिये नहीं लेकिन अगर आपको अब यहां सम्धुरा सा बात आगे बरहाते हैं और देखते हैं आट और इन की बात करेंगे, देखेगा, जनरारी लोकेशन के लिए आट और इन का प्रुक कहां पे होता है, अगर आपको small place की बात करना हो, और big place की बात करना हो, नहीं, अब small place में क्या हो सकता है, आपका village हो सकता है, आपका town हो सकता है, लेकिन big में क्या हो सकता है, आपका city हो सकता है मेड्रो सीटी हो सकता है नहीं यह समरा हो सकता है बरे आपका country हो सकता है और और state भी हो सकता है आपका अप गौड की जैसे अगर हम को कानाओ कि आई लीव इन विहार मैं कहाँ पर राता हूँ अब यहां पर राता कि I live at Bansi, अब यहाँ पर देखो, बहसी तो गाओ का नाम हो गया, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, बहसी चौक भी हो सकता है, यह नहोगा, लेकिन ऐसे भी तो हो सकता है, कि I live, नहीं, बहसी चौक, बहसी चौक, चौक, नहीं, बहसी चौक, ठीक है, I live, बहसी चौक, बहसाली, या ऐसे करी, इसको भी काटिए, I live, बहसाली, बिहार, आब गौर करो, अब यहाँ पर गौर किजिए, यहाँ पर, आब यहाँ बहसाली तो डिस्ट्रिक है, तो इसके साथ इन बहसाली होना चाहिए, और बिहार के साथ भी इन बिहार होना चाहिए, लेकिन जब बरा के सामने छोटा आ जाए तब हम सब चीज को भूल कर और छोटे के अनुसार at और बरे के अनुसार in जैसे माल जे की है पीता और इसका कौन है ये पूत्र अइस पूत्र का फेर पूत्र हो गया तब तो ये फिर क्या बन गया पिता बन गया नहीं इसका मतलब है कि जो आपका कभी-कभी at जो होता है in जो है वह क्या कर लेता है यानि at जिसमें लगना चाहिए था in वह भी कभी-कभी at को गरहन कर लेता है कब जब छोटा हो जाया तब जैसे अगर हम बसंतपूर की बात करते और इसमें कालियस्थान आ गया नहीं तब स तरीके से याद रखना पड़ेगा यानि कहने कारता है कि जब बरा छोटा दोनों मौजूद हो जाए नहीं तो सारा रूल ब्रोकेन करेगा और जो दोनों में छोटा होगा उसमें at और बरावला में in बस से तने जैसे अगर भारत है अब फिर आपका कंटिनेंट की बात हो जाए अब पूरे भारत में क्या लग जाएगा एट लगेगा और इस या कंटिनेंट में इन लेया समझे अगर समझेंगे तो स्क्रिंशॉट ले लिजिए तो आई यह देखिए द्यान दिया जाए आई अब हम थोड़ा सा लिस्ट के बाद हम से देखेंगे कि आट का प्रयोग कि सिज़ के लिए कि लिए पॉइंट के लिए और इन का प्रयोग जो होगा वह किया जाएगा in closedred space के लिए और on का जो प्रयोग किया जाएगा वह किसके लिए किया जाएगा सर्फिस के लिए चले देखते है आट का प्रयोग कहाँपे हो सकता है आट दी बस स्टॉप, आट दी डॉर, किरपया स्क्रीन सॉट लेते रहे हैं, आट दी टॉप अफ दी पेस, at the end of the road, at the entrance, at the crossroads, उसके बाद एट दी फ्राउंट निक्स इन क्लोजम हो जागा इन दी कीचेन इन फ्रांस इन ए बोक्स इन मैं पोकेट उसके बाद इन ए बिल्डिंग इन ए कार और और का प्रियुक देखिए और माता किसी चीज के सर्फेस पर जैसे ऑन दी वाल अन दी शेलिंग अन दी डोर अन दी कवर अन दी फ्लोर इस तरीके से अन दी कारपेट तो ध्यान रखेगा तीन चीज़े प्वाइंट बताना हो तो एट का प्रियुक कीज़े इन क्लोज्ड स्पेसों घीरा हुआ तो इनका और सर्फेस बताना हो तो और उन का परियुक करेंगे और इस चीज़ का आप लोग परियोग भी करते रहेगा जब आप परियोग करते रहेगे तो आपको पता भी चलते रहेगा कि कहां पर कौन सा प्रिपोजिशन यूज होता है और इसका सबसे अच्छा तरीका है कि आप एक न्यूजपेपर इंग्लिस का लिजिए और उसके एक लाइन को लिखी और उसमें से जितने भी प्रिपोजिशन उसको काटिये मतलब नहीं लिखे उसको और बाद में खुद से भरिये और उसके बाद मिला लिजे नहीं तो उससे भी आपको पता चलते रहेगा वैसे इंग्लिस सिखने का सबसे बहतर जो तरीका वह निउस्पेप पर तो पहले स्क्रीन सोट लेजे फिर बात करते हैं तो अब हम लोग प्रिपोजिशन की बात करेंगे जो कि डायरेक्शन में यूज होते हैं डायरेक्शन यानि दीशा को बताने के लिए नहीं हम लोग किसका प्रियोग करते हैं प्रिपोजिशन का प्रियोग करते हैं सब से पहले समझेगा कि अगर आप किसी सर्फेस पर मुवमेंट को दिखाना हो तू अ सर्फेस तू उसके लिए हम दो तरीके आप प्री पोजिशन होता है एक ओन होता और एक अन्टू होता है अन्टू का प्रीक हम लोग करेंगे डाइनेमिक के रूप में डाइनेमिक का मतल़ होता है जब वह गती में हो ध्यान दीजिएगा स्क्रीन पर बच्चे यहां पर गौर किजिए मान लिजिए कि अगर आपके पास कोई बॉक्स है यही मेरे पास बॉक्स है नहीं तो अगर यह नीचे से बॉल उपर आए और इस सरफेस पर इस पर नीचे से बॉल आकर और यहां पर उचलने लगे तो इसके लिए हम किसका प्रयोग करेंगे ध्यान लखेगा अंटू का मतल़ होता है डाइनेमिक डाइनेमिक माने गौती सील किसी भी सता पर जाकर जैसे यह मारकर इस प आपके पास एक यह है बना हुआ नहीं सुराही या घरा जो कहा और इसमें मालो नीचे से एक चुवा जो असे कुद गया इसमें और कुदने के बाद क्या किया इसके सरफेस पर आकर कुदने लगा इसे से जंप करने लगा तो इसके लिए हम किसका प्रयोग करेंगे कोई भी सर्फेस पर आकर हुआ उच्छलने लगे तो on to सर्फेस पर बिल्कुल आके बैठ जाया केबल तो यह on का पर्योग करेंगे द्यान लखेगा इस चीज को समझ गए उसके बाद दूसरा समझे अब क्या होता है एक होता आपका in और into in और into into ओता फिर डाइनेमिक गती सील देखो जब किसी in close area के अंदर हो तो क्या है इन है लेकिन जब उसमें गती के साथ मुमेंट के साथ क्या करते हो प्रबेस करते हो तो into का पर्योग करो फिर से देखेंगा एक बार मा लिजे अगर हम कहते हैं कि the cat यहां बोलते हैं the fish jumped in or into the whale कुवा में कुदा तो कुदेगा तो क्या अराम से कुदेगा गती के साथ जब भी किसी चीज के अंदर कोई चीज कुद रहा है गती सील है तो क्या होगा लेकिन अगर नदी में मचली है तो the fish is in or into the river तो क्या बोलिएगा आप ही बताए in होगा क्योंकि जब किसी close surface के अंदर है गती में तो नहीं दिखा रहा है एक और चीज देखे अगर आप केक को केक को ओबन में डालते हैं ओबन समझते हो चूला समझते हो तो उसके अंदर अगर डालोगे तो किसका प्रेव करोगे ओबन के अंदर है पहले से है तो क्या करोगे देखो समझो और ओबन माने एक बार फिर समझे इसको एक बार समझने का प्रयास किया जाए पहले यहां पे अगर आप किसी केक को ओबन में डाल रहे हो ओबन माने चुला पर चुलाक में तो अगर गती है तो इन्टू अगर ओबन के अंदर डाल चुके हो तो इन केको पकाने के लिए डालोगे न अंदर चुला में तो सिम्पल सी बार समझो कि मान लोग कि हमारे पास बरतन है और इस बरतन के अंदर और कोई चीज ऐसे छोड़ रहे हो तो छोड़ रहा है तो इन्टू अजब इसमें अंदर चला गया तो क्या हो जागा बस सिंपल सा फंडा है नहीं अब एक चीज और है अगर आपको डेस्टिनेशन बताना हो तो उसके लिए टू या टुवार्ड का प्रयू किया जाता है अ अब टूवार्ड क्या इसके बार समझेगा दोनों कारत होता है की ओर लेकिन अगर आपका डेस्टिनी आपका जो लक्ष है वह किसी ओर जा रहा हो लेकिन उस जगह पे जाएगा कि नहीं हमें पता तो टूवार्ड का प्रयू किजेगा और निस्चित है कि उससे होकर ही जा जाओंगा अगो टूवार्ड पतना मतलब पतना की ओर जा रहा हूं जरूरी नहीं कि मैं पतना जाओंगा की जैसे आप यहां पर बसंथपूर पढ़ने आए तो आप क्या बोलेंगे घर पे कि I go to बसंथपूर मैं बसंथपूर जाता हूं या I am going to बसंथपूर मैं बसंथ बसंथपूर इसका मैं बसंथपूर वाले रूट से जा रहा हूं लेकिन मैं बसंथपूर जाओंगा कि नहीं जाओंगा एपस नहीं है तो जब भी आप कहीं जा रहे होते हैं तो अकसर आजकल जो लोग होते हैं what 2 a..Word Я 2 iki वारण का परिव करते हैं वो बताते कि मैं मैं I'm लेते आईएगा नहीं या मेरा कपरा ऐसे से बदल के लाइएगा इसलों बोलता है कोई ठीक नहीं है मैं हो सकता है तो जाओंगा अना तो नहीं लेकिन मैं उधर क्योंड जा रहा हूं और भी बोलता है आप अगर बोलेगा तो आपको पता नहीं बिल्कुल आपको पता है वो तो बहना मार देया कि हम आट गया ही नहीं लेकिन टू बोल दोगे तो फिक्स है कि तुम जाही रहे हो ठीक है तो सबसे पहले आप क्या करिए लिखना तो समझेगा यानि अगर ए जो है वह टू बी जा रहा है कहां पर जा रहा है बी यानि अपकोर्स है कि ए जो है थोड़ा सा ध्यान दीजिए बच्चे लोग तो देखें यहां पर ए के साथ करा कि ए टू बी मतलब ए अराइब डेट बी इसका मतलब है कि बी जरूर जाएगा का ए जो एसे जरूर जाएगा कहां पर बी के पास लेकिन अगर ऐसे रहा था कि ए टू आड़ बी इसका मतलब क्या है A is on the way to be मतलब A जो है बी के रास्ते की और बे मने रास्ता तू तू मने उसकी और A जो है बी के रास्ते की और है लेकिन बी पर पहुँचेगा कि नहीं पहुँचेगा हमें पता नहीं तो सबसे पहले आप स्क्रीन सोट ले और एक पहले समझ लेकपर फिर से direction के लिए हम इतना परयोग करेंगे पहला जब आप किसी surface के ऊपर fix है ऊपर से है और अगर कोई चीज नीचे से या कहीं से jump कर रहा है surface पर onto onto जब किसी enclosed area के अंदर है तो in और जब प्रबेस कर रहें गती के साथ into जब आप किसी गंतब अस्थान से हो कर जाएंगे तो to और उसके रास्ते से में है तो आप toward का प्रयूग करेंगे correct है तो सबसे पहले आप क्या करिए मेरा कर लिया है कि इरे जीविमीरा कलिको कशल हो रहा है तो आए आप अम से और देखते है टाइम से रिलेटर प्रीपोजिशन के बारे में डॉय जो उते है इसमें दो तरीके प्रे शाचकरते हैं एक होता है जो वोब वाइन्ट को बताता है नहीं और दूसरा जो होता है वो प्रिया अवट टाइम को बताता है पिरियाद ओफ टाइम को बताता है जैसे आप के लिए उज़करते इन रहनका या एट का और इसके लिए प्रयों करते हैं fork कि यहां से पाटी शुरूआ था और कहां तक चला साथ बज़े शुरूआ था राट बज़ तक चला तो इसके दौरान जो कुछ भी होगा सब किसमें आएगा डियूरिंग के अंतरगत आएगा बाई का मतलब होता है तक फ्रॉम टिल माने यहां से लेके यहां तक विदीन का म अब यहां आगा आट परियोग करना तो कहां पर करेंगे? नाइट के साथ करेंगे, नाइट समस्ते न? जैसे आट नाइट नाइट? नाइट? नाइए लिए नएजैसे हम बोले कि वह रात में ब्यास्त रहता है, तो कैसे बुलोगे लेकिन अगर इन नाइट कर दोगे नहीं नाइट इसका मतलब होता है पार्टी कुलर नाइट खास रात जैसे मालों किसी के सादी का रात हो किसी के पार्टी का रात हो नहीं कलब का रात हो तो समय खास रात होगा तो उसके लिए इन नाइट होगा जेनरली नाइट के साथ क्लोक मतलब अगरी घरी में पॉइंट दिया रहाता है उसके लिए जैसे क्या दिया रहता है आप बोलते कि 7 बज़े तो एक गरी पर 7 बज़े नहीं उसके बाद आप बोलते हैं कि होलीडे का मतलब आवकास आवकास में भी हम किसका प्रू करेंगे आय्ट का जैसे आप बोलते किसमस अव देये सीएच आरायस टी-म-ेश क्रिस्मस दे यह कास है विकेंड ना आप दीटेंड इसमें लो करते हैं करेक्ट है देखें किरिस्मस के साथ ऐट क्रिस्マस लग गया अप का समझे गा न खोर किजे अलका का परोग कहां पर करेंगे इसके बाद मैं यहां यहां पर लिख दूर का इंड on का योग आप कहां पर करेंगे इसकेconscious में समझेगा तो काता है कि on का पर रोगा आप कहां पर करते हैं days of the big days of the big मने सब्ता के जो दीन होते हैं उसके पहले करते हैं जैसे आप Monday है तो Monday का पहले क्या हो जागा on and day of the big always is written in capital letters किसमें लिखा जाता है तो capital letters नहीं हमेशा किसका युज किजेगा capital letter या block letter जिसको आप बोलते हैं लेकिन एक बास समझेगा अगर आपको date बताना हो date माने तारीक बताना हो तो उसके लिए भी हम यहीं युज करेंगे जैसे on the fifth of June नहीं यहाँ पर fifth June के लिए किसका प्रियू करेंगे on उसके बाद अगर आपका कोई खास दीन है particular days है particular days माने क्या होता है खास दीन यादगार दीन जिसको आप कहते हैं जैसे on my birthday बड़े जो खास दीन हुआ आपका तो उसके साथ भी आप क्या है उसकी जेगा तो उसके पहले भी आप बड़े किसी का भी उसमें हमें सा क्या करेंगे इसका पर्यों करेंगे और एक चीज़ और होता है इनका परियों कहां पर करेंगे इसके बारे मुझे आगर parts of day बताना है parts of day दीन का न हिससा बताना हो दिन का हिसा क्या क्या हो सकता है In the morning In the evening In the afternoon अगर आपको महीना का नाम बताना हो Months के नाम के पले भी In कप्रे होगा जैसे In January नहीं उसके बाद Season का नाम बताना हो Seasons, रितू का नाम जैसे In Summer In Winter नहीं उसके बाद Years बताना हो साल जैसे भी चलना है 2000 21 तो साल के पहले भी किसका पर्यूख करना है In का पर्यूख करना है महीना हो, साल हो नहीं उसके बाद अगर decades बताना हो क्या बताना हो decades जैसे 90s इन 90s हो जाएगा नहीं उसके बाद century सताबदी बताना हो जैसे भी हम बुले 20 अब हो जाएगा 21st century नहीं तो 21st century में भी क्या लाएगा इनका पर्यूख करेंगे तो पहले इसका screen shot आप लोग ले लीजिए तो द्यान दिया जाए आज हम लोग बात करेंगे दो प्रिपोजिशन के बारे में जो काफ़ इंपोर्टेंट है एक है between और दूसरा होता है among देखिए वैसे तो एक और लोग पर्यूख करते हैं इन between का भी पर्यूख करते हैं गौर किजेगा जब बात दो के बीच की हो जब बात किसकी बीच हो तो उसके लिए हम लोग वेटिविन का प्रयूख करते हैं जैसे गर हम कहें कि दा मैच विल वी प्लेड विल वी प्लेड इंडिया एन आवस्ट्रेलिया इंडिया एनड यानि मैच खेला जाएगा किसके बीच में इंडिया और और उस्ट्रेलिया के बीच में तो दो के बीच है तो बेटिविन का प्रयूख होगा लेकिन जब इस दो के बीच में कोई तीसरा आ जाए जब दो के बीच में तीसरा आ जाए तो उसके लिए हम in between का प्रियोग करते हैं ये new proposition देख सकते हैं आप जैसे अगर हम बोले कि Ria is Zia and Tia आप सुनो Ria तो है लेकिन किसके बीच में है 2 के बीच में है न तो जब 2 के बीच में कोई तीसरा आ जाए तो in between और जब 2 से ज़्यादा के बीच में कोई आ जाए तो इसके लिए किसका प्रियोग करेगा अमंका 2 के बीच के बल हो तो between और 2 के बीच में अगर तीसरा आ जाए अब दो से ज़्यादा के बीच में कोई आ जाए अमांग का परियोग हम लोग करते हैं जैसे दा टीचर डिस्ट्रिब्यूटेड दा टीचर डिस्ट्रिब्यूटेड स्विट्स नहीं अमांग देम क्या कह रहा जा रहा है कहा जा रहा है कि सिक्षक ने उन लोगों के बीच में मिठाईया बितिरित की मतलब उन लोगों के बीच का मतलब क्या है बहुत सारे लोग है और उनके बीच में मिठाईया बाटा गया सिक्षक के द्वारा या सिक्षकों ने बाटी तो दो से ज़्यादा रहेगा तुझके लिए किसका प्रयोग किजेगा अमंक आप लोग प्रयोग किजेगा और एक चीज और याद रखेगा जो बेटवीन होते है वह एक चीज जरूर लेता है यहाँ पर गौर किये होंगे वह बेटवीन अपने साथ क्या लेकर आता है तो जब भी बेटवीन का प्रयोग हो याद रखेगा किसके बाद किसका प्रयोग करिएगा आप लोग अगर आइंड नहीं आएगा तो हम क्या कहेंगे कि यू आर इनकरेक्ट दी सेंटेंस तो बेटवीन के साथ हमेशा क्या आएगा बोलो बच्चे और दूसरी बाद प्रेपोजीशन के बाद हमेशा अबजेक्टिब केस का प्रयोग होता है किस केस का इसलिए अगर आपने इस तरीके स्वाक बनाया है तो आप गलत माने जाएंगे जासे अगर कोई लिख देता है बेटवीन दे तो गलत है इसके जगापर क्या देना चाहिए देम का प्रयोग करना चाहिए चुकि बेटवीन प्रेपोजीशन है अब प्रेपोजीशन के बाद हमेशा कौन सा केस आता है अबजेक्टिब objective case में कौन आता है पता आपको I का objective case Me V का Us You का You He का Him See का Her नहीं और It का It They का Them तो हमेशा कोई भी preposition रहे यही objective case कहीं पर्योग किजेगा आप between के बाद या of के बाद या in के बाद या at के बाद कभी भी I का पर्योग नहीं करेंगा subjective case है हमेशा कौन case आएगा objective case आएगा तो पहले आप इसको screenshot लिजे फिर बाते करते हैं तो यह है कुछ fixed preposition आपको नजर आ रहा होगा देकि सबसे पहले आप एक जो लिखा गया उसको आप लिखेगा उसके बाद इसको note करिएगा और उसके बाद last में इसको note किजेगा ठीक है मैं एक बाद पर देता हूँ average of average to यह मैं परहा रहा हूँ जो कि fixed preposition है average जहां भी देकिएंगो वहाँ पे क्या लगाएंगे आप लो अप का पर्योग करेंगे और अब रहेंट रहाएगा तो to absorbed in abstinence from acceptable to access to, accessible to, accession to, accomplished in, accurate in, accused of, or accustomed to, acquaintance with और second नमबर प्रुष्का note किजेगा आप लो acquainted with, acute of, adapted to, addicted to, adjacent to, affordable to, affection for, affectionate to, applicated with, afraid of, agreeable to, agree with someone जब कोई व्यक्ती हो तो agree के साथ with पर्योग किजेगा और जब कोई चीज हो तो agree to किजेगा akin to, alarmed at, alien to, allegiance to, alliance with और third नमबर में उसका नूट किजेगा alternative to, ambition for, amenable to, analogous to तो ये था आज का क्लास, काफी important क्लास जो कि प्रिपोजिशन के वारे में काफी जनकारी दी गई मैं आसा करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो देर किस बात की है, like बटन दिख रहा है आपको नीचे उस like पर like कर दिजे और नए भीवर से तो इस channel को subscribe कर दिजे और bell icon को all पे प्रेस किजे जिससे जब भी वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले आपको notification ले तो मिलते हैं फिर एक और बेहतर इन कलास के साथ तब तक take care, bye bye, be enjoy, thanks for watching